जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त संदीप और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल helpbysandeep। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको संत रविदास शिक्षा सहायता योजना के बारे में जानकारी देने वाले हैं कि किस तरह से आप अपने बच्चों के लिए scholarship के लिए आवेदन कर पाएंगे, या फिर आप डायरेक्ट जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं वो भी खुद से आ, किस तरह से इस योजना के बारे में जान पाएंगे। दोस्तों दोस्तों यहाँ पर योजना पर जाकर के आपको यहाँ संत रविदास शिक्षा सहायता योजना पर क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों ये पात्रता आ जाएगी। ये जो पेज है इस पेज का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आपको। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि इस योजना का उद्देश्य पंजीकृत निर्माण श्रमिकों के 25 वर्ष से कम आयु के अधिकतम दो बालक या बालिकाओं को कक्षा एक से प्रारंभ कर उच्चतर शिक्षा हेतु छात्रवृत्ति सहायता प्रदान करना है। यहाँ पर आवश्यक अभिलेख आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपके पास आपका जो पंजीकृत प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि पंजीयन होना चाहिए आपका। उत्तर प्रदेश के आप मूल निवासी होने चाहिए और आपका निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बालक बालिका के आयु या जन्म संबंधी प्रमाण पत्र की फ़ोटो स्टेट यानी कि जीरोक्स यहाँ पर आपको लगाना होगा। उसके बाद दोस्तों बालक या बालिका के वर्तमान कक्षा में न्यूनतम 50% यानी कि 50% की उपस्थिति आपके पास उसका भी प्रमाण पत्र होना चाहिए कि आपने 50% आपने क्लास अटेंड की है। दोस्तों दोस्तों उसके बाद अगर आप पॉलिटेक्निक या आईटीआई या इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं या मेडिकल कॉलेज में भी पढ़ाई कर रहे हैं तो वहाँ पर जो आपने जब इस समय जिस समय पर आपने प्रवेश लिया है तो उस समय पर आपको एक रिसीट मिली होगी जो आपने शुल्क वहाँ पर जमा किया होगा उसका, तो उसका भी यहाँ पर आपको छाया प्रति देनी होगी, यानी कि इसका भी जीरोक्स आपको लगाना होगा। दोस्तों अगर आपका पॉलिटेक्निक या आईटीआई से संबंधित अलग कोर्स है यानी कि व्यावसायिक कोर्स है तो उसमें आप राज्य स्तर या राष्ट्रीय स्तर जैसा भी आपका है तो उसके लिए भी आपका जो प्रधानाचार्य हैं उनका या सक्षम अधिकारी का प्रमाण पत्र यहाँ पर लगाना होगा। उसके बाद पंजीकृत श्रमिक के आधार कार्ड तथा बैंक पासबुक की छायाप्रति लगानी होगी ताकि जो पेमेंट है वो आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में आ सके। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये ध्यान में रख लेना है। अब बात कर लेते हैं इसके देहित लाभ के बारे में। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है देहित लाभ। अगर दोस्तों अगर आप कहीं अदर से scholarship ले रहे हैं तो ये फॉर्म ना भरें। दोस्तों यहाँ पर केवल दो बच्चों को ही हित लाभ मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर अगर कक्षा एक से पाँच तक के आपके बच्चे हैं तो डेढ़ सौ रुपये प्रति माह, ठीक है। अगर छः से दस तक हैं तो टू हंड्रेड यानी कि दो सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। और कक्षा ग्यारह व बारह वाले छात्र या छात्राओं को ढाई सौ रुपये प्रति माह का देय लाभ यहाँ पर मिलेगा। अगर आपके बच्चे या आप स्वयं आईटीआई अथवा समकक्ष यानी कि आईटीआई के अलावा उसके जैसा ही कोई कोर्स कर रहे हैं तो यहाँ पर जो भी आपने शुल्क जमा किया है उसके बराबर आपको यहाँ पर मिलेगा। जैसे कि स्नातक हेतु एक हज़ार रुपये आपको प्रति माह मिलेंगे, परा स्नातक हेतु दो हज़ार रुपये प्रति माह, इंजीनियरिंग या मेडिकल परास्नातक हेतु आठ हज़ार रुपये प्रति माह मिलेंगे। अगर आप पीएचडी कर रहे हैं अनुसंधान हेतु आपको बारह हज़ार का देय हित लाभ यहाँ पर मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि कक्षा दस व बारहवीं की उत्तीर्ण बालिकाओं को साइकिल यहाँ पर दी जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपके बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप संत रविदास शिक्षा सहायता योजना का लाभ ले सकते हैं। अब इसको अप्लाई आपके, आपको कहाँ से कराना होगा? तो दोस्तों, आप किसी भी जन सेवा केंद्र पर जाकर के इसको अप्लाई करा सकते हैं। अगर आपके पास सी एस सी I D है तो वह भी मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर इसको आपको U P L M I S के पोर्टल पर जाना होगा और वहाँ पर आपकी जो C S C I D है एंटर करना है और यहाँ पर संत रविदास योजना पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म आपके पास ऐसा खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर इसको आपको जैसे कि मान लीजिए आप पंजीकृत श्रमिक हैं तब पंजीकृत श्रमिक करना है। अगर आप खुद आवेदक हैं तब यहाँ पर आपको आवेदक भरना होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर हम आवेदक भर देते हैं तो आपको सिंपल सा एक छोटा सा ये पेज है, ये आपको भर लेना है। जैसे कि पंजीयन संख्या आपके फादर या मदर की होगी और यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे ही आप कुछ भी पंजीकरण संख्या डालेंगे, सर्च करेंगे तो उसमें नाम डिटेल थोड़ा जो है वो फिलअप होके ऑटोमेटिकली आ जाता है यहाँ पर। तो जैसे कि मान लीजिए आपने पंजीयन संख्या यहाँ पर डाल देनी है, इस तरह से आप फ़ोन के द्वारा भी आप खुद से भर पाएंगे। लैपटॉप है तो लैपटॉप से बड़ी आसानी से ईजिली स्टेप में आप कर पाएंगे। अब यहाँ पर श्रमिक का नाम, मोबाइल नंबर, आधार कार्ड संख्या, पिता या पति का नाम और यहाँ पर अस्थायी पता और स्थायी पता दोनों आप यहाँ पर भर सकते हैं अगर आप कहीं बाहर पढ़ाई कर रहे हैं तब। तो यहाँ पर दोनों पते आपको भर देना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आवेदक का पंजीकृत श्रमिक से क्या संबंध है वो भरना है। आवेदक के पिता या पति का क्या नाम है यहाँ भरना है। उसके बाद यहाँ आवेदन तिथि ऑटोमेटिकली आ जाएगी। बालिक, बालक या बालिका का नाम भरना है। उसके बाद उसकी डेट ऑफ बर्थ भरना है। कक्षा जिसमें अध्ययनरत है वो भरना है। उसके बाद शिक्षा या बोर्ड का नाम भरना है। विद्यालय का नाम जहाँ पर अध्ययनरत हैं। उसके बाद ये सारी डिटेल इसमें भर देनी है दोस्तों। और जैसे ही ये I F S C code, bank detail डाल करके आप सबमिट करेंगे तो एक पेज और ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड मांगे जाएंगे और यह सिंपल सा आपको स्टेप में इसको अपलोड कर देना है दोस्तों। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यदि किसी अन्य विद्यालय से आपको या अन्य सोर्स से आप scholarship ले रहे हैं तो यहाँ पर यस या नो आपको करना है। जैसे कि मैंने नहीं भर दिया है। उसके बाद बैंक का नाम और बैंक कौन सा बैंक है, क्या I F S C code है, वो सब इसमें डिटेल में भर देना है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कीजिएगा। दोस्तों आगे दीजिए, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।